नमस्कार, वेलकम टू ब्रेक टाइम वारतालाव कहते हैं न कोई गलत बात भी आप बार बार बोले तो वो सच लगने लगती है ऐसा ही कुछ हुआ है हिंदू देवी देवताओं के गिंती को लेके ऐसा माना जाता है और ये जेनरल परसेप्शन भी है कि हिंदू देवी देवताओं 33 करोड है जहांकि वो 33 करोड नहीं बलखी 33 प्रकार देवी देवताओं है ऐसे कई सारे अटेंट हिस्ट्री में भी हुए हैं जहां इसको क्लारिफाई किया गया है आईए आपको इसके बारे में कुछ बताते हैं असल में हिंदू धर्म ग्रंथों वेद पुराण और शास्र आदी में देवी देवताओं को 33 कोटी बताये गया है इसी शब से ये भ्रांती फैली क्योंकि कोटी का तातपर करोड होता है लेकिन कोटी का एक तातपर प्रकार यानि टाइप भी होता है असल में ये देवी देवताओं के संक्या 33 करोड कैसे संभव हो सकती है इन 33 प्रकार में सबसे पहले आते हैं आठ वसू वसू अर्थात हमें वसाने वाली आत्मा का जहां वास होता है ये आठ वसू होता है धर्ती, जल, अगनी, वायू, आकाश, चंद्रमा, सूर्य और नच्छत्र इसके बाद आते हैं 11 रूद्र दरासल रूद्र शरीर के अव्य है जब मनुश्य मर जाता है तो उसके भीतर से ये सभी 11 रूद्र निकल जाते है जिनके निकलने के बाद उसे मृत माल लिया जाता है शरीर से निकलने वाले इन रूद्र के नाम है प्राण, अपान, व्यान, सम्मान, उद्दान, नाग, कुर्म, किलकर, देवदत और धननजे और अंत में है जीवात्मा इसके बाद आते हैं 12 आदित्य आदित्य सूर्य को कहते है भारती क्यालेंडर सूर्य पर आधारित है समय के 12 महीने को 12 आदित्य कहते है 12 आदित्य आठ वसू 11 रूद्र और इंद्र एवन प्रजापती को मिलाकर इन देवताओं की संख्या 33 होती है इस प्रकार भगवान ने 33 प्रकार के देवताओं को शृष्टी के संचालन के लिए अलग-अलग जिम्मेदारियां दी हुई है इन देवताओं के साथ साथ कुछ देवदूत और देवियों का जिक्र भी किया जाता है और तीन लोकों का जिक्र किया जाता है जिसमें आकाश, वायू और पृत्वी आते हैं इन 33 कोटी देवताओं के अलावा कुछ अन्य देवी देवताओं को भी माना जाता है लेकिन इन सब की संख्या भी करोड तो बहुत दूरे हजार तक भी नहीं पहुँशती इसी तरह किसी ने कुछ पढ़ कर, कुछ और समझ कर, कुछ और समझा दिये और हमने उसी को सच मान लिए इसलिए आप से विंती है कि हमारे वीडियो को देखने के बार भी आप भी अपना रिसर्च करें और पता करें कि इग्जाक्ली ये है क्या उमीद है आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा Stay connected for more stories coming up Take care